तुम उसके पीछे क्यों भाग रहे हो? English में कहेंगे why are you running after him why are you running after him आप ये भी कह सकते हैं why are you chasing him why are you chasing him तो इसी तरह के कुछ यूजफुल हिंदी सेंटेंसेस का English ट्रांसलेशन आप इस video में सीखेंगे। वो सीढ़ी से भाग के नीचे उतरा। वो सीढ़ी से भाग भाग के नीचे उतरा और वो सीढ़ी पे भाग भाग के ऊपर चढ़ गया। जब आपको ऐसा कहना हो तो आप English में कहिए he ran down the stairs he ran down the stairs he ran up the stairs he ran up the stairs मेरा धूप सेकने का मन कर रहा है। मेरा धूप सेकने का मन कर रहा है। इस वक्त अब बहुत ठंड है तो जिस वजह से ठंड में लोगों का धूप सेकने का मन करता है। English में कहेंगे I feel like basking in the sun जब आपका कुछ करने का मन कर रहा है, तब आप यही स्ट्रक्चर यूज करते हैं। Feel like doing something so I feel like basking in the sun तो आप इसको कुछ ऐसे भी कह सकते हैं I have the urge to soak up some sun I have the urge मेरी ये अर्ज है, इच्छा है, ये टेम्पटेशन हो रही है कि मैं थोड़ी धूप ले लूँ, धूप खा लूँ। I have the urge to soak up some sun जी हाँ फ्रेंड्स धूप को हम English में सनलाइट या सनशाइन कहते हैं, लेकिन हम यूजुअली इन वर्ड्स का यूज़ नहीं करते इस तरह की बात कहने में। हम सिर्फ द सन ही बोल देते हैं, जैसे वो धूप में खड़ा है। English में कहेंगे he is standing in the sun धूप में मत बैठो don't sit in the sun so someone is in the sun मेरे पेट में गुड़गुड़ हो रही है। ऐसा अक्सर तब होता है जब हमें भूख लगी होती है। तो आप English में कहेंगे my stomach is growling my stomach is growling आप ये भी कह सकते हैं my stomach is rumbling my belly is rumbling और माई बेली is grumbling तो स्टमक के साथ हम इन वर्ब्स का यूज़ कर लेते हैं, लेकिन हम इन सब वर्ब्स में कुछ ना कुछ डिफरेंस को ज़रूर नोटिस करते हैं। इन सब में कुछ डिफरेंस है। ग्राउल, रंबल, ग्रम्बल, मम्बल। अगर आप चाहेंगे तो इनके बीच के डिफरेंस के ऊपर स्पेशली मैं एक और video बना दूंगा। मुंह मत बनाओ, खुश रहो। अब कोई नाराज होके मुंह बनाने लगता है, तब हम English में ऐसा कह रहे हैं तो कहेंगे don't make a face, be happy. This is the simplest way to say this. Don't make a face, be happy. और आप ये भी कह सकते हैं don't pout, stay happy. Pout करने का मतलब होता है अपने होठों को निकालना, अनॉयंस दिखाने के लिए, नाराज़गी दिखाने के लिए होठ निकाल लेना, नाराज़गी दिखाने के लिए होठ निकाल लेना। अक्सर बच्चे ऐसा करते हैं। पाउट का मतलब ऐसे ही ज़्यादा अट्रैक्टिव दिखने के लिए फ़ोटोज़ में भी लोग ऐसा करते हैं, जैसे यूजुअली गर्ल्स फ़ोटोज़ में होठ निकाल के to look more attractive you know और पाउट का मतलब नाराज़गी दिखाने के लिए होठ निकालना भी होता है। So don't pout stay happy ये भी कह सकते हैं stop sulking be cheerful stop sulking be cheerful sulk करने का मतलब मुंह बना के बैठना, किसी से बात ना करना। Stop sulking be cheerful या आप बोलो keep your chin up keep your chin up ये कहने का मतलब होता है कि खुश रहो, अपने आप को खुश रखो। चिन मतलब ठोडी को हम चिन बोलते हैं ना तो उसको ऊपर रखो मतलब कि लटकाओ मत, मुंह मत लटकाओ। कहने का मतलब ये बनता है कीप your chin up मतलब खुश रहो। चलो जान छूटी। ये पता है, इसका मतलब पता है क्या मैं क्या कहना चाहता हूँ? कभी कभी आपके साथ ऐसा होता है कि कोई चीज़ है जो आपको बहुत परेशान करी है कुछ टाइम से, अब आपको उससे छुटकारा मिल गया, तो आप क्या कहते हैं? चलो जान छूटी, भगवान का शुक्र है जान छूटी, मिला छुटकारा, आफत गले पड़ी थी। तो जब आप इस तरह का कुछ कहना चाहते हैं तो English में एक फ्रेज है जिसका आप यूज कर सकते हैं, वो है ये गुड रिडन्स। गुड रिडन्स। जब आप ये कहते हैं ना गुड रिडन्स, तो कहने का मतलब होता है चलो जान छूटी, अच्छा हुआ मुझे छुटकारा मिल गया इस चीज़ से। जैसे कुछ और एग्जाम्पल्स देखिए समझने के लिए। After finishing my exams I said good riddance to endless studying. Exams को फिनिश करने के बाद जब मेरे पेपर ख़त्म हो गए तो मैंने कहा, खुद से कहा चलो छुटकारा मिला, इतनी ज़्यादा पढ़ाई करनी पड़ रही थी। Good riddance to endless studying. After quitting that stressful job I said good riddance to long hours and low pay. Job चली गई तो जॉब छोड़ने के बाद मैंने बोला कि चलो ठीक है, छुटकारा मिला, जान छूटी, इतना काम करना पड़ रहा था और सैलरी इतनी कम मिल रही थी। ये दीवार पे पेन किसने चला रखे हैं? हम इरिटेट होके ऐसा बोलते हैं जब दीवार पे पेन चले हुए हैं, किसी बच्चे ने ऐसा किया होगा तो हम ऐसे कहते हैं ना, तो English में बोलो who has scribbled all over the wall, who has scribbled all over the wall. किसने पूरी दीवार पे स्क्रिबल कर दिया है? स्क्रिबल इस वर्ब का आप यूज़ करो जब आप कहना चाहते हो कि किसी ने लापरवाही से कहीं भी ऐसे ही पेन चला रखे हैं, कुछ ड्रॉ कर रखा है ऐसे ही। तो स्क्रिबल का मतलब लापरवाही से कुछ भी चला देना, बना देना या जल्दबाजी में कुछ बना देना। Who has doodled on the wall, ये वॉल पे डूडल किसने किया है? इसका भी एक सिमिलर मीनिंग है, लेकिन डूडल का मतलब होता है कि अनजाने में हम ऐसे ही कुछ भी बना रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल जब कोई फ़ोन पे बात कर रहा होता है तो बात करते करते उसके हाथ में पेन आ गया तो बस वो पेपर पे ऐसे ही कुछ भी बनाए जा रहा है, कुछ भी बनाए जा रहा है, उसका उसमें ध्यान नहीं है, ऐसे ही थॉटलेसली कुछ भी बना रहा है, उसको डूडल करना कहते हैं। Who has put graffiti on the wall, ये ग्राफिटी किसने दीवार पे बना दी? तो फ्रेंड्स जो दीवार पे उलट पुलट डायग्राम्स और पैटर्न्स कॉम्बिनेशंस बनाए होते हैं ना कलर्स के, उसको English में ग्राफिटी बोलते हैं, ग्राफिटी बोलते हैं, ग्राफिटी। अजीब सा वर्ड है ना, but that's what it is. Who has put graffiti on the wall, ये दीवार पे ये सब किसने बना दिया? Who has made these messy lines on the wall, तो कोई सिंपल वर्ड्स में अगर हमें इस बात को कहना हो तो आप ये कहेंगे who has made these messy lines, ये मेसी लाइंस किसने बना दी दीवार पे?
कपड़ों को पानी में से निकाल दो। कहने का मतलब हो सकता है कपड़ों पे अभी साबुन लगी है तो पानी में से निकाल दो, पानी में डालो और निकाल दो, मतलब और साफ हो जाएंगे, साबुन निकल जाएगी। या मैं डायरेक्ट भी बोल सकता हूँ किसी को पानी में से निकाल दो। I hope you know what it means. English में कहेंगे rinse the clothes, rinse the clothes. तो रिंस का वो मीनिंग होता है पानी में से निकालना। Give the clothes a good rinse. तो यहाँ पे इस सेंटेंस में हमने इसी रिंस को यूज कर लिया नाउन की तरह। इसको एक अच्छे वाला रिंस देना। Give the clothes a good rinse. Let the water run through the clothes. पानी पड़ने दो थोड़ा कपड़ों में, थोड़ा अलग वर्ड्स में हमने इस बात को बोल दिया। वो बहुत मजबूत है, हिम्मत नहीं हारता। जब हमें किसी इंसान की ऐसे तारीफ करनी हो कि वो बड़ा हिम्मत वाला है, कुछ भी परेशानी कठिनाई उसकी ज़िंदगी में आ जाए वो इतनी जल्दी हार नहीं मानता है, काफ़ी मजबूत है, बहादुर है, तो English में बोलो he is resilient, he is resilient. जी हाँ फ्रेंड्स, इस एक वर्ड में, छोटे से वर्ड में, रेजिलिएंट में ये मीनिंग पूरा आ जाता है कि वो बहादुर है, हार नहीं मानता है, कठिनाइयों को झेल कर वो फिर दोबारा खड़ा हो जाता है, गिर कर खड़ा हो जाता है। He doesn't give up, he is resilient. या फिर आप बोलो he is tough and does not lose courage, हिम्मत नहीं हारता है वो। तो फ्रेंड्स, उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई है। इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना इसी तरीके से वीडियोस देखते रहने के लिए। बात करते हैं अगले video lesson में। Till then take care and bye.